को हाँ बोलो किया बात है बस मांज बोलेえ को ऑई फो हम जाती है क्रूं जाती है छाइए छाइए तो पर्चे लिखना पड़े आपको समझस्य से क्यां बुलिए सुनाइए है आप को समझस्य Use we यह क्या बात अच्छो निशा सर्मा का उसे के लड़के से वह चला है किसे चला है आसु से तो सर्मा या ब्रामन वाले ब्रामन सर्मा है जिसा सर्मा गल्ट लखें जैस्ट लगा लो माइग नीच रखो अपड़ो कि नहीं पढ़ा रहा है हम पढ़क बता दें यह लिखाए निशा सर्मा का लब चल रहा है अंसू से लब है प्रेम प्रशंग है मेडिकल की पढ़ाई कर करे तो सफलता मिलेगी बैसे नहीं घर में जादू टोना है वह तंत्र का प्रियोग है समाधान होगा असिरबाद है है राइट है थे एंशू से चल्ड़ाना माई से भलो आशू से चल्ला चलिये हनमान जी कृपफा करेंगे आज से ही तुमारी बेटी का आप चाहो तो स्षादी कर बादें उन्हें तो दूर कर बादें नहीं करना है चलो बेटी से एक बार बात कर दीजिए तो हम अठा दे क्योंकि लड़की के लेवल का ये बच्चा नहीं है क्योंकि ये बच्चा पूर्व से ही आपके लेवल का नहीं है और साथ-साथ ये लड़की के लेवल का भी नहीं है योगता में भी बार्मी फैल है राइट चाल माइक नीचे रख दीजा वैसे दो पढ़ा ही डाई से बढ़ी बहुत का भाई का नड़का है बतीजा है उसका चलिए आप रसा करिए एक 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 सो एक रुपए का शूजी लेना है शूजी और शूजी को बनवा करके उक्ष्वा बढ़िया मिस्ठान इस्ठान गलवा करके दाक चरौंजी बादाम जोवी सक्क्रक्र डालके और घीका सुध हलुआ बना करके पुष्पावक्ती में चड़ा ही है और हनमान जी की शिक्रफा कि शिग्री सुभ समाचार प्राफ्त होगा वैसे तो मोबाइल के फेस्बुक फेस्बुक से सेटिंग ही है आमने सामने का में मोबाइल पर जादा है मोबाइल में है यह ना साथ हो किलो मेटर दूर है लड़का हम बोलतो रहे हैं तो बस थोड़ा आ है और सच्चा प्यार होगा है तो फिरम कुछ कहेंगे नहीं और नकली मकली होगा तो पंदर दिन में समाफ्त हो जाएगा असिर्वाद है उसको हटा देना उन्हां इसाधी करना पहले मुझे सोचने का मोका दो पंदर दिन जिलो पहले है अब तुम्हाइं पतनी को क्यों बहुत बाद एक तो चाहिए अब आतो पतनी आई तो कहा मतलब है तुम्हामें एक सो रुपर दीजिए है सो दोसो जो पांट सो जो भी है वहां दिखा और मैं पर्चे पे दिखाओ सीधा सीधा दिखाओ सीधा कि बाद अगे है कि अगे हनमां जी के रुपा करेंगे और इसी रूपय से आपको एक करना है और हनमां जी की रुपा से ततकाल लाब होगा अशिरवादे चलिए ततकल पस्पवती जाओ सुबाई दात में मत जाना है ना जहां जांत भूलें पंडू कर सगार की हाँ बोले क्या पूछना चाहते हैं किसको कहा है कि खड़े हो जाए अरे वह जाए है क्या नाम इनका आपने किसी को बताया तो नहीं किसी ने पूछा तो नहीं था इस बच्चे को तुम जानते हो नहीं जानते हैं हम लेका ममता देवी को शौराशिस की सिकायत है सौराशिस एवं खुजली मस्ति है चमडी इंफेक्शन है धूल का इंफेक्शन है लाव होगा असिरवाद है हमाई गारंटी है ममता देवी का चरम रोग शौराशिस ठीक होगा असिरवाद है और साथ में अगोरी का चक्कर है के नहीं लिंखा में के लिखूगा आपके कहनी पर लिखूगा नहीं है इधना देखे याया कर देंदा पानी को हो तो आप क्या कहते हैं कि महराज जो Uni पूछने आई वह तो अपने लिखा ही drills तो हमाय लिए टेंशन है ना हम बोल लिखते हैं जो आप मुल रूफ से लिखके रहते हैं कि डॉक्टर ने क्या बताया ने बहुत दवाई चला ली नहीं क्या बीमारी बताई यह नहीं बीमारी क्या बताए तो नहीं चरम रोग कि अधाद की चरम रोग कि जाओ इंफेक्शन आज से ठीक होगा घर में लड़ाई देंगा बाचाएगा नहीं लिखा आपने बच्चे हैं अपने के हुझे ही रोग है वो जाओ यह माई गारेंटी लाव होजे अगोरी का चक्कर है और यह मंत्र आपको नियम से करना है एक सो आठवा करना है तीन रामाइन तीन दिन का हवण तीन नारील बंदन करना है अनमान जी क्रपास से सफलता मिलेगी आसी बाद है बोले सी पंडो का सकार की आप पड़े लिखे हैं आपने हां किसी को ममता देवी का नाम या चरम रोग के बारें बताया था थोड़ा हाथ करिए इनको जूम लीजिया हाथ में कि यह चरम रोग शौराशिस ब्लेट एवं चंबडी धूल इंफेक्शन इसको इसको ऐसे भी बोल सकते हैं खून खराब हो रहा है चंबडी में शौराशिस का गुना लग यह इसको कही लोग दाथ खुजली जो भी बोल रहा है वह पहीं जगह पर है हमने भी जो लिखा है इसकी देख रहे हैं कि आप लोग पढ़ रहे होंगे वहां से ठीक है साथी मंत्र जो है एक सो आट बा करना है ती रामाई तीन दिन को हवंती नारियर बंदन करना है एक सो आठ बर करना है गारंटी हमाई यह लाव हो जाएगा आसीबाद है जो आपने अतरिक्त पूछा है बच्चों की पढ़ाई बच्चों का स्वास्त घर में कलीश वह मनें नहीं लिखा हो ठीक हो जाएगा मैं बूल तो रहा हूं स्वास्त में वही बात बोल रहा हूं थोड़ा दुमाग खूल के बैठो हैंग मत हो क्राप्ट हो जाओगे फालतों के चलिए हनमान जी करपा करेंगे पहुचिए जाएए बुलियसी पंडोकत सरकार की श्राद गुर्दरवन स्री अतिवांद जी महराच्ची